दोस्तों नमस्कार, this is Aakash Kumar and स्वागत है आपका अपने क्लास में। आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप सबको पता है कि इस वक्त हम क्या कर रहे हैं। हम लोग विस्टस के Long Answer Type Questions कर रहे हैं, राइट। और कुछ चैप्टर्स को मैंने करवा दिया है और उसी सीरीज़ में आज अपना जो लेक्चर है, अपना जो लेसन है, वो इसमें थोड़ा छोटा दिख रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं बड़ा लिख देता हूँ यहाँ पे। On the Face of It आज जो हम करने वाले हैं वो कौन सा है? On the Face of It एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका, ठीक है। आप लोगों ने पढ़ा होगा On the Face of It, ठीक है। बड़ी अच्छी सी कहानी है, मिस्टर लैम और डेरी नाम के छोटे से बच्चे की कहानी है। आपने कहानी निश्चित रूप से पढ़ ली होगी कि जो डेरी है वो उसका चेहरा जला हुआ है तेज-, तेजाब से, यस। और उधर जो मिस्टर लैम है वो भी क्या है, शारीरिक रूप से विकलांग है, एक पैर उनका बॉम्ब ब्लास्ट में उड़ा हुआ है। तो एक्चुअली ये दो कहानी जो है ना, ये, ये कहानी इन दो किरदारों की है। मैं हल्की सी दो तीन मिनट इस कहानी के बारे में बातचीत करूंगा, जिससे कहानी का जो रूप, अगर आपने लेसन नहीं पढ़ा है तो उस कहानी का थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको समझ में आ जाए, राइट। तेरह चौदह साल का लड़का डेरी, जिसका चेहरा जला हुआ है, कुरूप है, अगली दिखता है, भद्दा दिखता है, और उस कुरूपता के कारण वो अंदर से बहुत कॉम्प्लेक्स है, बहुत हीन भावना से क्या हो चुका है, भर चुका है। जी, जी, अ, जो जीवन है, ज़िंदगी है, उसको उससे कोई विशेष लगाव नहीं है, वो नेगेटिव है, पूरी तरह से निराशावादी है, ऑप्टिमिस्टिक है, पैसिमिस्टिक, ऑप्टिमिस्टिक नहीं पैसिमिस्टिक है, वर्ड गलत बोल दिया। ऑन the other hand जो मिस्टर लैम है, हालांकि उनके जो पैर है वो ब्ला-, ब्लास्ट में उड़ा हुआ है, टिन की है ना धातु का उन्होंने पैर लगा रखा है, लेकिन उसके बावजूद भी वो क्या है, ऑप्टिमिस्टिक है, आशावादी हैं, जीवन का पूरा आनंद लेके जीते हैं। तो डेरी चुपके से उनके बगीचे में घुस जाता है और मिस्टर लैम से उसकी मुलाकात होती है। ये पूरी जो चैप्टर है, आपने देखा होगा पूरा चैप्टर ये डायलॉग में है, है ना, यानी कि ये संवादों में है पूरा चैप्टर, पूरी कहानी संवादों में है। बड़ी अच्छी कहानी, जब पढ़ते हैं इसको तो इस कहानी का जो क्रक्स है वो इतना सा है कि मिस्टर जो लैम है वो डेरी को अपनी बातों से कन्विंस कर लेते हैं और उनको समझा देते हैं कि जीवन जो है वो नेगेटिव होने से नहीं जिया जाएगा, पॉजिटिव होने से जिया जाएगा। ये कुछ कहानी है, इस कहानी को मैंने ज़्यादा विस्तार नहीं दिया है, लेकिन इस कहानी में से हमें <clears throat> ये दो क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट बनते हैं। कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं? देखो पहला क्वेश्चन देखो आप, इन कहानियों में से यूजुअली कैरेक्टर स्केच पूछा जाता है, तो एक तो हमको कैरेक्टर स्केच तैयार करना, draw the character sketch of Mister Lamb, Mister Lamb का कैरेक्टर स्केच क्या है, और एक इसका जो क्वेश्चन है वो बनेगा आपका ये, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हालांकि ये क्वेश्चन दो हज़ार जो तेईस है उसके एनुअल एग्जाम में आ चुका है। मेरे जो लास्ट ईयर की बुक थी उसमें क्वेश्चन था, तो 2024 के अकॉर्डिंग तो इस क्वेश्चन को मैं इंपॉर्टेंट नहीं मानता, लेकिन ठीक है, इसको देख के जरूर जाना। हो सकता है आपकी हाफ ईयरली में आया, हो सकता है किसी और एग्जाम में आपको पूछने को मिले। क्वेश्चन है कि how did Mister Lamb try to give courage and confidence to Derry, कि मिस्टर जो लैम है वो डेरी को किस तरह से साहस और आत्मविश्वास देने का प्रयत्न करते हैं। ठीक है, तो आज हम क्या करेंगे, इसमें ये दो क्वेश्चन को टैकल करेंगे और ये पीडीएफ ऑलरेडी आपके ग्रुप में जा चुकी है। तो आपको मैंने पहले भी कहा था कि आप जब भी मेरी क्लास लें तो उस पीडीएफ को क्या करें, आप एक बार अच्छी तरह उस पीडीएफ को क्या कर लें, पढ़ लें, क्योंकि मेरे पढ़ाने से पहले अगर थोड़ा सा पढ़ के बैठोगे तो चीज़ें आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। ठीक है, चलिए जी करते हैं। देखो मैं इसमें क्वेश्चन में क्या क्या है। क्वेश्चन है हमें डेरी का, का किसका, मिस्टर लैम का कैरेक्टर स्केच बनाना है। तो देखो इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, इसको हमें तीन पॉइंट में समझना है, है ना। पहला पॉइंट ये है कि देखो मिस्टर लैम है वो बड़े ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड के हैं। आपके लिए एक नया शब्द है, कोई बात नहीं, अभी मैं क्लियर कर दूंगा, आपको आराम से समझा दूंगा, बेफिक्र रहना। इस कहाँ इस कैरेक्टर स्केच को हमको तीन बिंदुओं में लिखना है, राइट। देखिए आपका जो क्वेश्चन है वो चार मार्क्स का है, फोर मार्क्स का है, तो इसलिए आपको क्या करना, थोड़ा सा बिंदुओं में अगर आप क्या करोगे, लिखोगे, तो आपके एग्जामिनर को आपको मार्क्स देना क्या रहेगा, आसान रहेगा, राइट। आपने देखा होगा कि मैंने जितने भी क्वेश्चंस में करवाता हूँ यूजुअली उसको मैं दो तीन पॉइंट में, चार पॉइंट में डिवाइड करके आपको देता हूँ। इससे आपको याद करना भी आसान होता है और आपका जो एग्जामिनर है, जो आपकी कॉपियाँ चेक करेगा, आंसर बुक चेक करेगा, वो भी आपको मार्क्स देने में उसके लिए क्या रहेगा, ईजी रहेगा, राइट। तो आइए पढ़ते हैं। The character of Mister Lamb may be drawn under the following heads, कि मिस्टर डेड जो लैम है उसका कैरेक्टर निम्न हेड्स में, निम्न शीर्षकों में क्या किया जा सकता है, ड्रॉ किया जा सकता है, डिस्कस किया जा सकता है। ठीक है, पहला जो वर्ड है वो है ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड। ऑप्टिमिस्टिक का मतलब होता है आशावादी, ठीक है, वो होपफुल है हमेशा। अगर आप ये ऑप्टिमिस्टिक वर्ड भूल जाओ एग्जाम में, ऐसा हो सकता है। देखो मैं पढ़ाते हुए के दौरान एक ही बात कहता हूं कि आप आसान शब्दों का इस्तेमाल करें, कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई बड़ा और कोई ऐसा शब्द आप इस्तेमाल करें जिसमें आप मिस्टेक कर जाएं। तो मिस्टेक जिससे हो जाए उन शब्दों से अपने आप को दूर रखना है, ठीक है। इसलिए कोई भी शब्द अगर मुश्किल आता है, हालांकि मुश्किल तो नहीं है ऑप्टिमिस्टिक, लेकिन देखो मैं RBSE को पढ़ा रहा हूँ, RBSE में दूर दराज के जो गांव के बच्चे हैं उनके लिए इंग्लिश क्या है, बहुत बड़ा उनके लिए एक चैलेंज है। इसलिए मैं बिल्कुल आसान तरीके से आप लोगों को क्या करूँगा, पढ़ाऊंगा।
आप ऑप्टिमिस्टिक भूल जाओ तो आप इसके लिए पॉजिटिव एटीट्यूड लिख दो, बस इससे काम हो जाएगा। पॉजिटिव, बस इससे भी काम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। सकारात्मक दृष्टिकोण, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। तो Mister Lamb is physically challenged. अब देखो फिजिकली जो चैलेंज्ड होता है इसका मतलब होता है शारीरिक रूप से विकलांग है, फिजिकली चैलेंज्ड है, है ना। विकलांग को हैंडीकैप्ड नहीं कहना चाहिए, हैंडीकैप्ड कहना अच्छी भाषा नहीं है, it is not politically correct language, थोड़ा सा सही भाषा नहीं है, इसलिए विकलांग के लिए जैसे कि हमने भारत में एक शब्द चलता है दिव्यांग, और अच्छा शब्द है, विकलांग नहीं बोल के उसको हम दिव्यांग कहते हैं। तो इसी प्रकार से किसी को हैंडीकैप्ड ना कह के फिजिकल फिजिकली चैलेंज कहते हैं, ठीक है। तो मिस्टर लैम क्या है, फिजिकल चैलेंज है। He has lost one of his legs, उनकी एक, उन्होंने एक टांग खो दी है। वन ऑफ हिज लेग्स का मतलब उसकी टांग खो दी है उन्होंने, किसमें, इन ब्लास्ट। छोटे छोटे वाक्य, ज्यादा बड़े वाक्य नहीं है इसके अंदर। मैं कोशिश यही करता हूं कि छोटे से छोटा वाक्य लिखूं, राइट, और आसान शब्दों में आपके सामने लिखूं, जिससे क्या कर सकते हो आप इसको आराम से समझो, आराम से याद कर सकते हो, और जब एग्जाम आप लिख के आओगे तो कोई विशेष, कोई मिस्टेक आपसे नहीं होगी। He has a tin leg, उनकी जो लेग है वो क्या है, टिन की बनी हुई है, टिन एक धातु है, उनकी लेग क्या है, टिन की बनी हुई है। डिस्पाइट दिस डिसेबिलिटी, कि इस असक्षमता के बावजूद भी, डिस्पाइट, डिस्पाइट का मतलब क्या होता है, के बावजूद भी, इस डिसेबिलिटी के बावजूद भी he has a very optimistic attitude, कि उनका जो एटीट्यूड है, उनका जो दृष्टिकोण है वो बहुत ऑप्टिमिस्टिक है, यानी कि बहुत क्या है, पॉजिटिव और सकारात्मक है टुवर्ड्स लाइफ, जीवन के प्रति। तो जीवन के प्रति उनका जो एटीट्यूड है, उनका जो दृष्टिकोण है वो सकारात्मक है। हालांकि वो क्या है, फिजिकली चैलेंज्ड है, हालांकि उन, उन्होंने अपनी टांग जो है एक खो दी है किसके अंदर, ब्लास्ट के अंदर, हालांकि उनकी टांग किसकी बनी हुई है, टिन की बनी हुई है, तो भी even then he has a very optimistic attitude. बहुत आसानी से आप इस क्वेश्चन को डील कर पाएंगे। He enjoys what he is, जो कुछ भी वो हैं, व्हाट इज का मतलब क्या होता है, जो कुछ भी वो हैं, ही एंजॉय, वो उसका आनंद लेते हैं। अगर वो विकलांग है तो ठीक है, it's okay, he can not change his disability, अपने डिसेबिलिटी को तो नहीं बदल सकते वो, अरे टांग तो नहीं उगा सकते ना अपने, तो क्या करें, चॉइस आपकी है, या टांग नहीं होने का दुख मना लीजिए, तो आप कितना भी दुख मनाएं वो टांग तो वापस आने से रही, और दूसरी साइड आप एंजॉय करिए जो कुछ आपके पास में है। तो मिस्टर लैम यही तो बता रहे हैं, इसके कैरेक्टर से हमें यही तो शिक्षा मिलती है कि we must enjoy whatever we have, जो भी हमारे पास में है, एटलीस्ट अच्छा है कि बुरा है, वी मस्ट एंजॉय इट।
And what is he has, और जो कुछ भी उनके पास में था उसी का वो आनंद लेते हैं, जैसे भी वो है उसका वो आनंद लेते हैं। He does not seem to give a thought to a to dark dark side of life. ऐसा लगता ही नहीं है। डज not सीम का मतलब ऐसा प्रतीत नहीं होता है कि वो क्या करते हैं, कोई विचार भी करते हैं। गिव अ थॉट का मतलब विचार भी करते हैं to dark side of life, जीवन का जो स्याह पक्ष है। सर स्याह पक्ष का मतलब जो काला पक्ष है, जो नेगेटिव साइड है, उसकी तरफ ऐसा लगता है उनको विचार ही नहीं करते हैं। तो ये आपके मिस्टर लैम के कैरेक्टर का पहला क्या हुआ, एक एस्पेक्ट हुआ, एक पहलू हुआ, ठीक है। तो मैं सोचता हूँ कि इस, इस, इस पैराग्राफ में आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आएगी, राइट। फिर भी अगर आपको दिक्कत आती है, राइट, मैंने आपको बार बार कहा है कि अगर आप इवन then अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है कि कोई लाइन समझ में नहीं आती है, कोई शब्द आपको मुश्किल लगता है, तो आप मुझे व्हाट्सअप करें और उस लाइन को you may have get, you may get, you may have it changed, आप उसको चेंज करवा सकते हैं, ठीक है। हालाँकि जो आपको मैंने व्हाट्सअप पे अपना जो आपका जो ग्रुप बना हुआ उसके ऊपर मैंने इसकी हिंदी भी डाली है, तो आराम से आप पढ़ें, राइट। अब दूसरे पॉइंट पे चलते हैं। कंसीडरेट एक नया शब्द तुम्हारे लिए आया है। देखो क्या होता है, इस शब्द को आपको मैं चाहूँगा इस शब्द को ना बदला जाए, राइट, क्योंकि शब्द, ये शब्द के अलावा कोई दूसरा वर्ड मुझे इतना अच्छा नहीं लगा जो मिस्टर लैम के कैरेक्टर को क्या कर सके, उजागर कर सके। तो शब्द पहली बार आप लोगों के सामने आया है, हालाँकि इतना मुश्किल शब्द नहीं है। आओ मैं आपके लिए आसान बना देता हूं। देखो क्या होता है, कंसीडरेट, आपने एक शब्द जरूर सुना होगा जिसको कहते हैं कंसीडर। और कंसीडर का मतलब होता है किसी चीज पर विचार करना, किसी चीज को गहराई से समझना, हम कंसीडर कहते हैं, विचार करना। और इसी कंसीडरेट के साथ में हमने एटीई लगा दिया तो वर्ड क्या बन गया, कंसीडरेट। तो I think spelling आपको याद हो जाएगी। अब कंसीडरेट किसको कहते हैं सर? जो कंसीडरेट वो व्यक्ति होता है जो सामने वाले व्यक्ति की दर्द को समझता है, जो सामने वाले व्यक्ति के दुख को समझता है, यस, उसको हम कहते हैं कंसीडरेट। सामने वाले की तकलीफ को समझता है, उसके दुख को समझता है। तो मिस्टर जो लैम है वो ऐसे ही है, वो खुद विकलांग है, इसलिए वो डेरी की जो विकलांगता है उसके दर्द को वो समझते हैं, राइट। तो इसलिए शब्द आपको मैंने उसके इनके लिए लगाया, तो मैं सोचता हूं कि आपको आराम से याद हो जाएगा। Considerate, it is not a very big very tough word, कोई टफ वर्ड नहीं है, आसानी से इसको ओपन कर सकते हैं। तो देखो कंसीडरेट का मतलब क्या हो गया, दूसरों के दर्द को समझने वाला, विचारशील व्यक्ति, ठीक है, हम ये कह सकते हैं। तो आगे देखो क्या लिखा हुआ है, Mister Lamb is considered, Mister Lamb क्या एक विचारशील व्यक्ति है। When he finds dairy, जब वो पाते हैं डेयरी को, और कैसा पाते हैं, डेस्परेट। आपको सर फिर एक नया शब्द आ गया, कोई बात नहीं, आसान कर देते हैं। अगर आप डेस्परेट वर्ड को भूल जाते हैं तो दूसरा शब्द लिख लीजिए होपलेस, ये लीजिए, इससे काम हो जाएगा। कि जब वो डेरी को होपलेस पाते हैं, निराश पाते हैं, डेस्परेट पाते हैं, ठीक है, तो ही हेल्प्स डेरी, वो डेरी को की सहायता करते हैं, get over the sense of self hatred and rejection. तो वो सहायता करते हैं कि डेरी के अंदर जो सेल्फ हेट्रेड और रिजेक्शन का भाव था, सेल्फ हेट्रेड का मतलब आत्मघृणा, खुद से ही हैटर हैट करना, क्योंकि डेरी को खुद से नफरत थी और वो जगह जगह रिजेक्शन की फीलिंग थी, मतलब हर जगह उसको नकार दिया जाता था, कोई उसके साथ खेलना पसंद नहीं करता, उसके साथ बात पसंद नहीं करता, है ना, उसको देखकर लोग भाग जाते, तो अपने आप को रिजेक्शन की फीलिंग में था। तो मिस्टर लैम ने डेरी की सहायता करी उस रिजेक्शन की फीलिंग से बाहर निकलने में, उस सेल्फ हेट्रेड के सेंस से गेट ओवर करने में। गेट ओवर का मतलब होता काबू पाना, ठीक है। तो I think इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, दो लाइन के अंदर हमने इस अपनी बात को लिखा है। तीसरी बात जो इसमें देखो एक फिर एक नया शब्द है, है ना, एमिकेबल। आप एमिकेबल वर्ड को भूल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, फ्रेंडली शब्द को याद रखिए, फ्रेंड पे एल वाई लग जाओ, इससे काम हो जाएगा। कि उनका जो बिहेवियर है मिस्टर लैम का, वो बिहेवियर बड़ा फ्रेंडली है, दोस्ताना है। बच्चे उनके गार्डन गार्डन में आते हैं, खेलते कूदते हैं, फल खाते हैं, वो कभी किसी को डांटती नहीं, उनका गार्डन हमेशा सबके लिए ओपन रहता है। यस, तो उनका बिहेवियर क्या है, वो बड़ा फ्रैंकली बिहेवियर, उनको लोगों से मिलना पसंद है। तो इसी बात को अपन इसमें लिखा है कि Mister Lamb is quite amicable. अब एमिकेबल वर्ड भूल जाओ तो कोई दिक्कत नहीं, आपको बिल्कुल आसान शब्द दे दिया, आप इस, इस शब्द से भी काम चला सकते हैं। ही लव्स मीटिंग पीपल, उनको लोगों से मिलना बड़ा अच्छा लगता है। ही लव्स मीटिंग पीपल, उनको लोगों से मिलना बड़ा अच्छा लगता है। एंड टॉकिंग टू दैम, और उनसे बात करना अच्छा लगता है मिस्टर लैम को। He says, वो कहते हैं, that is garden is open for everyone, कि उनका जो गार्डन है, उनका जो बगीचा है, वो सबके लिए खुला हुआ है। तो वो किसी को रोकते टोकते नहीं है, सबके लिए क्या उनका बगीचा खुला हुआ है। ऑल्दो, अब कमाल की बात देखो, हालाँकि पीपल मॉक एट हिम, लोग उनका मजाक उड़ाते हैं। मॉक एट का मतलब है फन करते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं।
कॉलिंग हिम, क्या कहते हुए, लैमी लैम, उनको लैमी लैम, लैमी का मतलब लंगड़ा होता है, लैम का मतलब क्या होता है, मैमना होता है। तो लोग उनको जैसे हम लंगड़ी घोड़ी बोल देते हैं जिसको, हम्म, काना राजा बोल देते हैं अपने, माना आपने देखा होगा बच्चों को चढ़ाने के लिए, तो लोग उनको भले ही लैमी लैम बोलते हो लेकिन वो कभी नाराज़ नहीं होते। He does not mind it, वो इस चीज़ का बुरा ही नहीं मानते। माइंड का मतलब बुरा मानना। इन शॉर्ट, संक्षिप्त में, Mister Lamb is a good human being. Mister Lamb क्या है, एक अच्छे ह्यूमन बीइंग है। ये लीजिए, मैं सोचता हूं कि अगर आपने इस क्वेश्चन को तैयार किया और अगर मिस्टर लैम का कैरेक्टर स्केच आ गया तो ये एक बेहतरीन आंसर हो सकता है। कोई इसमें कोई इतनी मुश्किल वोकैबुलरी नहीं है, आसान है। और जो भी मुश्किल शब्द है एक शब्द को छोड़कर मैंने सारे शब्दों के वो शब्द दे दिए हैं जो आप, जो आप बचपन से जो शब्दों को आप जानते हैं। क्लियर है? तो I think एक क्वेश्चन आपका तैयार, राइट। अच्छी तरह पढ़ना, फिर भी अगर कोई दिक्कत आती है तो feel free to contact me. अगला जो क्वेश्चन है, पहले इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं। ये क्वेश्चन अभी पूछा गया है 2023 के अंदर, राइट। तो फिर भी थोड़ा सा इसको समझ के जाना है। How did Mister Lamb try to give courage and confidence to Derry? ये जो मिस्टर लैम है उन्होंने डेरी को साहस और आत्मविश्वास देने का प्रयत्न किस प्रकार से करते हैं, ठीक है। तो how does लगा देता हूं, करते हैं तो डज आ जाना चाहिए, मिस्टेकनली हो गया, ठीक है। आओ उसको पढ़ते हैं। और इसको भी देखो, मैंने तीन पॉइंट में, दो पॉइंट में इसको डिवाइड कर रखा, तो इसको आप थोड़ा सा क्या करेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे। हालांकि क्वेश्चन आ चुका है लेकिन फिर भी कोई बात नहीं। देखो इस क्वेश्चन को इसलिए भी पढ़ना है कि अगर किसी चैप्टर में से बड़ा क्वेश्चन आ चुका है तो इसका मतलब छोटा क्वेश्चन आएगा। और देखो मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये जो बड़े क्वेश्चन है ना, इसको करने का बेनिफिट ये होता है कि छोटे क्वेश्चन अपने आप तैयार हो जाते हैं, राइट। और जो आपके एमसीक्यू है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं, तो उसमें यही तो पूछेगा, बताओ लोग मिस्टर लैम को क्या क्या कहते थे, हम्म? जो मिस्टर लैम की जो टांग थी वो किसकी बनी हुई थी, मिस्टर लैम की टांग कैसे कटी, ये सारी छोटी छोटी चीज़ें अपने आप तैयार हो जाती है जब हम बड़ा क्वेश्चन तैयार करते हैं, राइट। चलिए, तो Mister Lamb try to give courage and confidence Derry in this way, कि मिस्टर लैम ने कोशिश करे, किया, प्रयत्न किया किसका, साहस और कॉन्फिडेंस देने का, आत्मविश्वास देने का डेरी को इस प्रकार से, निम्न प्रकार से। सबसे पहले तो ये समझते हैं कि आखिर में डेरी की रिजेक्शन, जो सेल्फ हेट्रेड और रिजेक्शन था उसका, जो आत्मघृणा का जो भाव था, उसके पीछे कारण क्या है, डेरी ऐसा क्यों है, वाई ही सो। तो देखो क्या है, अब ये छोटा सा क्वेश्चन भी हो गया आपका, छोटा क्वेश्चन भी आ सकता है।
तो Derry, a 14 years old boy, Derry जो 14 साल का एक लड़का है, has an acid burnt face, उसका जो चेहरा वो एसिड बर्न्ट है, एसिड से जला हुआ है, ठीक है। It develops a sense of self hatred and rejection Derry, और इसी चीज ने विकसित कर देता है ये चीज, यानी कि इसका जला हुआ जो चेहरा है ये विकसित कर देता है उसके अंदर sense of self hatred and rejection, कि आत्मघृणा और रिजेक्शन का, नकारे जाने का जो भाव है उसके अंदर पैदा कर देता है, किसमें, डेरी में। He suffers from inferiority complex. अब ये जो शब्द है ना इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, आप चाहो तो इस लाइन को इस्तेमाल करना और चाहो तो इस लाइन को इस्तेमाल मत करना। बाकी मैं आपको सम-, इसका मतलब क्या होता है, इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या होता है सर, इसका मतलब होता है कुंठा। इसका मतलब होता है कुंठा ही ज्यादा अच्छा वर्ड है इसके लिए। इसका मतलब होता है किसी और की तुलना में अपने आप को नीचा, कुंठा नहीं में हीन भावना, ये अच्छा शब्द है इसके लिए, है ना। एहसास से कमतरी, उर्दू में आता है एहसास से कमतरी, तो इसका मतलब होता है कि वो क्या है, हीन भावना से क्या है, ग्रसित है, ठीक है। वो क्या है, हीन भावना, अपने आप को दूसरों से नीचा समझना, यस, जिसको एहसास से कमतरी बोलते हैं, एहसास एक कमतरी, एहसास एक कमतरी, इसका मतलब अपने आप को दूसरों से कम मानना, उसे कहते हैं एहसास से कमतरी। तो वो ग्रसित है किससे, हीन भावना से, इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स से। He is withdrawn, शर्मीला, आप चाहो तो यहां शाई शब्द लिख सकते हो सर, वो शाई शब्द है और डेफियंस है। देखो इसमें एक आध शब्द है आपके चैप्टर में भी ये शब्द है, तो कोई बात नहीं, ही शाई, आप शाई शब्द लिख सकते हो। वैसे विड्रॉन ठीक शब्द है, लेकिन फिर भी आप नहीं याद रहता तो भूल, अ, आप ना लिखें, शाई लिख दें। डेफियंस जो वर्ड है इसको आप लिख सकते हो डिसओबीडियंट, ये शब्द आपको आता है, आप एप्लीकेशन याद करते हो तो ये शब्द तो आप लिखते ही लिखते हो ओबीडियंटली, तो उसके आगे डिस लगा दिया, तो बहुत शाई किस्म का है, ओके। और डेफियंस है, डेफियंस का मतलब, मतलब अवज्ञाकारी, किसी की बात को मानता ही नहीं है, किसी की, अ, आज्ञा को मानता ही नहीं है, ऐसा वो बन चुका है। तो ये तो रहा डेरी के बुरे होने का एक रीजन हमने पहले बता दिया कि देखो डेरी के, के साथ में प्रॉब्लम ये है, 14 साल का बच्चा है, नया नया भी है ना, किशोर है, चेहरा जला हुआ है, हर जगह जाता है वहाँ उसको नकार दिया जाता है, लोग उस पर, अ, उसको देखकर मुंह फेर लेते हैं, हम्म? क्या होगा उसके दिल में, यही होगा जो ये है, राइट। अब देखो डेरी की मदद मिस्टर लैम कैसे करते हैं, यह है इसके क्वेश्चन का मेन पार्ट। फटाक से छोटी सी चीज में कंप्लीट कर लेंगे। Mister Lamb feels very sad to see Derry.
मिस्टर लैम को डेरी को देखकर बहुत दुख होता है, क्योंकि Derry giving up on life, वो जीवन की प्रति वो क्या दिया, जीवन के प्रति वो गिव अप कर रहा है। यानी गिव अप करने का मतलब वो बिल्कुल निराश हो रहा है, वो हार मान रहा है। गिव अप का मतलब यहाँ पे हो जाता है हार मानना। एक छोटा सा बच्चा, चौदह साल का बच्चा, उसका जीवन अभी आरंभ भी नहीं हुआ है और वो जीवन से हार मान रहा है। ये देखकर मिस्टर डेरी को क्या हुआ, दुख हुआ, right. Just because of physical disability, किसके कारण? केवल उसकी फिजिकल डिसेबिलिटी के कारण, शारीरिक असक्षमता के कारण वो जिंदगी के प्रति हार रहा है। Mister Lamb at first startles, startles का मतलब होता है चौंका देना। आप ये शब्द भूल जाओ तो सरप्राइज शब्द को इस्तेमाल कर सकते हो कि वो मिस्टर लैम क्या करता है, सरप्राइजेस कर देते हैं, उसको चौंका देते हैं। Derry with his strange talk, अपनी अजीब बातों से। मैंने कहा नहीं, पूरा चैप्टर बड़ा गजब का चैप्टर है, डायलॉग फॉर्मेट में लिखा गया है और बड़े अच्छी कहानी भी है। तो अपनी बातों से किस प्रकार से डेरी को तर्क देते हैं, कैसे डेरी को समझाते हैं, इससे डेरी को चौंक जाता है कि ये तो अजीब सी बात है। He talks to Derry, he tells Derry, वो डेरी को बताते हैं दैट कि he is interested in everything created by God. उसने कहा कि ईश्वर के द्वारा रचित, क्रिएटेड का मतलब रचित, प्रत्येक चीज में उनको रुचि है। किनको? मिस्टर लैम को। उसने कहा था कि अगर आपका चेहरा भद्दा है तो ये भी तो ईश्वर रचित है, मुझे इसमें भी रुचि है। मेरी टांग अगर कट गई, कट गई तो ये भी तो ईश्वर, मुझको इसमें भी रुचि है। यानी वो एक ही बात कहते हैं, I am interested in everything created by God, right. Mister Lamb's concept of the world and friendship. अब मिस्टर लैम का जो धारणा थी, जो कॉन्सेप्ट था, जो अवधारणा थी किनकी, मिस्टर लैम की, ठीक है, वो अवधारणा जीवन के प्रति मिस्टर लैम की जो अवधारणा थी और दोस्ती जो उसने दिखाई, baffles but appeals to Derry, वो चौंका देती है लेकिन साथ में डेरी को अपील भी करती है, डेरी को आकर्षित भी करती है, है ना, बैफल करती है लेकिन आकर्षित भी करती है। And he gets fascinated, fascinated का मतलब होता है इंप्रेस्ड। आप वर्ड भूल जाओ कोई बात नहीं है, इंप्रेस्ड शब्द का इस्तेमाल करके आप लिख सकते हो कि वो डेरी को, डेरी उनसे फैसिनेटेड हो जाता है, इंप्रेस्ड हो जाता है, ओके। एंड अल्टीमेटली क्या होता है, बाय द ओल्ड मैन, उस बुजुर्ग आदमी से, स्लोली, धीरे धीरे, ही शेड्स, वो बहा देता है his complex, उसका जो कॉम्प्लेक्स था, उसकी जो हीन भावना थी उसको बहा देता है, हटा देता है। एंड अबाउट his ugliness, अपनी जो बद, क्या थी, जो भद्दापन था उसके प्रति जो उसकी कॉम्प्लेक्स है, हीन भावना, उसको क्या कर देता है, साइड में कर देता है, बहा देता है, है ना। एंड डिस्कवर्स, और खोज लेता है द जॉयज ऑफ लाइफ, जीवन के आनंद को। बस ये आपका इस पूरे चैप्टर का क्या कोर है। इसको आप एक दो बार पढ़ें, आराम से तैयार हो जाएगा। फिर भी कोई लाइन में अगर आपको टफ लगती है तो आप क्या कर सकते हैं, मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो देखो आराम से क्वेश्चन आंसर को लेकर कोई किसी प्रकार की आप में क्या नहीं करना है, जल्दबाजी नहीं करनी है और डरना नहीं है। मैं और मैं कह रहा हूँ, मैं ऑलरेडी मैं आसान लिखता हूँ, फिर भी अगर आपको टफ लग जाए तो आप बेफिक्र होके क्या कर सकते हो, और ना बिना डरे बिना झिझक के आप मुझे क्या कर सकते हो, व्हाट्सअप कर दो कि सर मुझे ये लाइन समझ में नहीं आई है, ये लाइन आप चेंज कर दें, मुझसे याद नहीं हो रही, तो मैं I would love to change it. ठीक है, तो आपके हर एक एक लेक्चर में एक पूरा पार्ट आ जाएगा। हम एक बार Long Answer Type Questions को अगर कंट्रोल कर लेंगे ना, बाकी काम आसानी से हो जाएगा। ठीक है, thank you very much, मिलते हैं अगली क्लास के अंदर, और करो मेहनत, जीतेंगे, 90 पार जाएगी। ठीक है, thank you.